पूरे दिन सत्विशा नक्षत्र में ही चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी राहू है आज के जन में जातक सुन्दाय, बुद्धिमान, साहसी, प्रसिधी पाने वाले और सत्रों को जीतने वाले होते हैं ऐसे जातक विवेश में रहने की कामना करने वाले, बैग्जानिक तथा तकनीकी कार्यों में रूची रखने वाले, पुरानी वस्तों तथा कलाकृतियों के प्रेमी, अत्यधिक सोच बिचार कर कारे करने वाले, सात्रिक जीवन जीने वाले, महत्रा कांग्छी और उचन्गल प्रतियों की भावना विक्सित होगी और नेतित करने का मौका मिलेगा। प्रबल उत्साह और कारी वर्जा पूरे दिन बनी रहेगी, मगर नकारात्मक विचारों से दूर रहे। दूसरे की सलाह भानिकारक से धो सकती है, सामान गायब होने या चोरी होने का अंदेशा बनता है, साथ ही यात्रा के दोरां वहां चलाने में सावधानी बनाए रखे। हलाकि कभी कभार मानसिक भाम की इस्तिती और मन में नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाओ भी बना रह सकता है, हलाकि विभागी सहयोग और अविकारियों की सकारात्मक प्रेड़ना भी समय समय पर बनी रहेगी, आज का राहु काल दोपार डेढ़ बज़े से तीन बज साथ साथ कारेच्षेतर में भी उतार चड़ाओ बना रहेगा, आर्थिक इस्तिती अनिकूल रहेगी और हर काम के साथ मानसिक अस्तर पर अनावस्यक चिंता, धवराहत, बेचैनी, कारेच्षेतर में रुकावट और निर्णय लेने की छमता प्रभावित हो सकती है, मा के स् अगर विद्धिय लेन देन में परिशानी महसूस होगी, विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा, आपने स्रास्त के प्रति सचेतर हैं और वहां सावधानी से चलाएगा विद्धियों के लिए आए संबंधी मामलों में प्रियास जारी रहेगा, बौधिक छमता में विद्धियोंगी और सरकारी कामकाज में सफलता मिलेगी, मगर व्यावसाईक अस्तर पर उतार चरहाव संभावित है, कारेच्षेतर के निरंतरता प्रभावित हो सकती है, वैवाहित मामलों के लिए आज का दीन अनिकूल रहेगा, बिद्धियार्थियों को अध्यान धापन में सफलता मिलेगी, प्रियास जारी रखें और वहां सावधानी से चलाएगा मित्वन राश के जातों के लिए बौधिक छमता का भिकास होगा और कारेच्षेत के प्रतिसा कारात्मा प्रेरणा बनी रहेगी, अचानक आर्थिक लाव संभाव है, आपके प्रयासों से सरकारी कामकाज और रुके हुए काम संपन्ध होगे और विद्धागी सहयोग के द चादिन सफलता दार्सित होगा, पारिवारिक सुख सहाद में प्रिद्धियोंगी और वैवाहिक रस्ताव सफल रहेंगे करक राशि के जात्कों को स्वास संभन्धी जटिलताओं के साथ ब्यावसाइक साउधानिया, संभन्धीत मामलों में वार्विबाद और कारियों में रुकावट के साथी साथ बिरोधियों से साजिस की संभावना और चोट चपेट लगने का संकेव भी मिलता है चंद्रमा आज आठ में भाव में राहू के नक्षत में चल रहे हैं वह हम सावधानी से चलाएं और विप्रीप परिस्तियों में धैर्य और सहियम के साथ कारेच छित में लगे रहे हैं हाला कि अभिकारियों की सकाराद्मा कोई रणा मिलती रहेगी आर्थिक वक्ष मजबूत रहेगा और विध्यात्यों के लिए आज का विंसामाने रहेगा प्रियास जारी रखें सिंग रासी के जात्कों को उपलब्धी आसील होगी कारेच छित में विकास और करमचारियों से सहीयोग मिलता रहेगा सरकारी कामकाई पूरे होंगे आपका उर्जास्तर और दिट हिच्छा सकती नई कारियोजनाओं के लिए मदद करेंगे आठिक लाव अच्छा रहेगा मगर भ्राम के स्थिती आपके मीरने छंता को प्रभावित कर सकती है सावधानी अपेच्छित है, साजेदारी में लाव मिलेगा विध्याथियों को अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुपूल रहेगा अपने सामान के प्रति सचेत रहें और वहान सावधानी से चलाएं कन्या राशी के जातकों के लिए रचनात्मक्त रियाशिल्ता बनी रहेगी आठिक लाव के नई आउसर मिलते जाएंगे मगर आत्मिश्वास में उतार चहाओ बना रहेगा हर काम करने के प्रति नकारात्मक विचारों का पैदा होना स्वाक्थ पर्ता की भावना आठिक लाव में कमी और मौसम संबंदी संक्रमन से होने वाले खत्रों का संकेत मिलता है हलाक कि साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और सरकारी कामकाज में सहयोग बना रहेगा नकारात्मक विचारों से दूर रहे और विदोधियों से सावधानी अपेक्षित है विद्यात्यों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा अध्यान अध्यापर में प्रयास जारी रखें और स्वास संबंदी आवसक साउधानी बनाए रखें तुला राशी के जातों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा शारिलिक और मानसिक रूप से उर्जाबान महसूस करेंगे भविस की योजनाओं के प्रती नीजी निवेश की प्रवरिती बनी रहेगी और किसी समारोह में सम्मानित की जाएंगे मगर कुछ कारियों में कुट नीतिक पहलूओं पर भी दीमाग केंदित होगा ब्रहम की स्थिती के साथ आत्मिश्वास प्रभावित होगा हाला कि आथिक लाग मन मुताविक मिलता रहेगा और साजे तारी के प्रस्ताव लावदायत रहेंगे बिद्ध्याथियों को सिप्छा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी और वायवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनुकूल रहे था बिद्ध्याथियों को सिप्छा प्रत्योगता में सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखे नकारात्मक विचारों वाले गत्यों से जूरी बना कर रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनुकूल रहेगा धनु राशी वाले जात्वों के कारेश एली में सुधार होगा रचनात्मक सक्रियता हर काम में सफलता दी जाएगी सरकारी काम काज पूरे होंगे और विधागी सहयोग बना रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत होगा रधिरिक्त आयके संसाधनों में विद्धी होगी मकर आति आत्मिश्वास से पहल करने की प्रवृति प्रभावित होगी चंद्रमा राव के रक्षत में हैं प्रयासों में बल मिलेगा अधूरे काम पूरे होंगे और साजेदारी के कार्णों में लाव मिलेगा ब्यावसाई का निकूलता बनी रहेगी और संब्धित मामलों में यात्रा संभावित है मगर मौसम संब्धित सावधानी रखनी चाहिए विद्ध्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा उंचित मार्व दर्शन की प्रवणा मिलती रहेगी मकर राष्ट के जात्मों के आत्मिश्वास में ब्रिद्धियोंगी और रचनात्मक प्रयासों को बल मिलेगा अधिकारियों का सहयोग और सरकारी कामकाज में सफलता की उमीड बनती है नीजी और घरेलू संसाधनों में ब्रिद्धी होगी मगर राहु का नक्षत निरने लेने की छमता को प्रभावित कर सकता है आर्थिक मामलों में सावधानी अपेवचित हैं बिद्ध्यात्यों के लिए आज का दिन साम्मान रहेगा अध्यन अध्यापन में प्रियास चारी रखें वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनिकूल रहेगा नीजी संबंदों में गलत फ़हमी पैदा हो सकती है साथ ही अपने सामान के प्रिति सचेत रहें चोरी होने का अंदेशा बनता है कुम्भ राजिवाले जात्मों का आज का समय सावधानी भरा होना चाहिए जबकि पराकरम बढ़ा रहेगा प्रयासों में रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी नई कार योजनाओं में आठिक लाग की मनोब्रिति बनेगी हालाकि कारे छेतर में साशन सर्थावा अधिकारियों का साईयो भी मिलता रहेगा साज्यदारी के कामों में लाव का संकेत मिलता है मगर समद्धित कामों में महत्पून और ठोस नेखिक समझ कर लेना चाहिए यात्रा या प्रवास की स्क्रिति संभावित है वहहन सावधानी से चलाएं गोद्धियात्यों के लिए आज का समय सामान रहेगा प्रयास जारी रख़ें और पारिवारिक सुख सोहाद में गुद्धी होगी मीन राज़ी के जात्यों के लिए धन संबंधी मामलों में सुधार के साथ साथ खर्च की प्रवर्वित्ति भी बनी रहेगी हलाकि रचनात्मक प्रयास और देढ़ हिच्छा सकती आज के दिन साथ देंगे और नई कारी और जनाई लागी हो सकती है रुका हुआ धन भी मिल सकता है साजेदारी के मामले लागदायक सिद्ध होंगे साथ ही साथ कारी और जनाव में जल्दबाजी उचित नहीं होगी संतान संबंधी चिंता बढ़ सकती है मगर विद्याक्यों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा प्रयास जारी रखें यात्रा के दोरान अपने सामान के तकी साथानी या पिरचित है और वाहन साथानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए